आप देख रहें एचबियन न्यूज जो सच वही खबर नमस्कार आप देख रहे हैं एचबियन न्यूज और आपके स्थाथ मैं हूँ साक्षी खबरों में आगे बढ़ने से पहले नजर डालते हैं हेडलाइन्स पर ग्वालियर में चलती कार में लगी आपकार ड्राइवर डिकोद कर बचाए अपनी जान मौपे पर पहुचे फायर ब्रिकेट की गाड़ी लखीम पुर्खीरी में प्रेस कॉंफरेंस के दौरान पुलिस में महिला हत्यागान का किया खुलासा लखीम पुर्खीरी में पुलिस अधिक्षक ने की प्रेस कॉंफरेंस जले हुए अवस्था में मिले शपड़ी चर्चा ग्राम पंचाइट गंगहरा में सचेव निदी किसानों और हितग्राईयों को ग्राम पंचाइट की सभी योजनाव की जानकारी रीवा में नए संभाग यूद्ट डॉक्टर अशोग भालगम ने पदवार किया ग्रह कहा शिक्षा उस्वास्ते व्यवस्था में होगा सुधार और अब रोग करते हैं खबरों की ओर कि और आग पर काबू पाया गया कि दॉआ कि टेलीपोन दॉआ सुसरे मिली थी कि जो है ठाटेपूर पीड़वी ओपिस के पास एक कार मयाग लगी है गाली रवान की थी गाली किया आपको बजाया गाली बिनुद राठ और एसपी सापके रीडर की गाली थे है इसका नंबर MP 33-0-1601 है वही आग लगनी का कारण शॉर्ट सर्किट होना बताया जा रहा है और पुलिस फिलहाल जाच में जुट गई है लखीमपूर खीरी में प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान पुलिस ने महिला हत्याकांट का खुलासा कर दिया है महिला की हत्याकों अंजाम किसी और ने नहीं बलकि उसके ही पती ने दिया था लखीमपूर खीरी में प्रेस कॉन्फरेंस में पुलिस अधिक्षक पूनम ने बताया कि थानाक शित्र सिंगाही के अंतरगत भेड़ावरा निवासनी लजजावती 12 जनवरी को घर से काम करने निकली थी शाम को घर बापस न पहुँचने पर घर के और आसपास की लोगों ने चानवीन चुरू की तो पूरी रात ग्यानवीन करने के सुबह गाओं के कुछ दूरी पर एक गन्ने के खेत में महिला म्रत वस्था में पाई गई सगे संबंदियों ने हत्या की आशंका जताई थी जिसकी तेरी सिंगाही थाने में म्रत महिला के भाई ने दी दी जिसका चलते हत्याकान में आरोपितों की तलाश के लिए मुख्विर की सूशन पर संभावे ठिकानों पर लगातार दविश्थ दे संबंदों का शक था उसके आदार प्रवे इसको मानने की योजना बना रहा था और बारा में जब यह काम करने के लिए गई है तो वहीं पर इसने जाकर इससे बात की इसको रोका कि खेट से चारा भी यहां पर ले ले लेते हैं खेट में लेकर गया और गला दबाकर इसकी संबंदों किसी दूसरे व्यक्ति के साथ कई सालों से चौल रहे थे ये बात हत्या करने वाला महिला के पती चेतई को गिरफतार कर पुलिस अधिक्षक के समक्ष पेशकर संबंदी धराओं में मुकदमा दर्जकर जेल बेजा गया लगहीं पुर्खीरी से संबादाता विक पासवर्मा की रिपोर्ट अच्वीन निव्स वियो त्री लखीमपुर खीरी में प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान पुलिस अधिक्षक पोनम ने बताया कि गोला के मोहला पुर्वी दिक्षिताना में एक व्यक्तिक अश्यब आग के जली अवस्था में मिला था जिसके संब गटना की सूचना पर थाना पुलिस द्वारा शब्क की शिनाक्त के लिए प्रियास किये गए परिणाम सो रूप अक्याच शब्की शिनाक्त जयाद अली पूत्र तोकील एहमद ग्राम और पोस्ट लोकी हा लला पुर्ट थाना इसानगर के तौर पर हुई जिसके मामने की गहनता से जाजकर मुक्वे से मिली तो यह यूवक जैद अली जो की शानगर का रहने वाला है चंदिगड काम करता था यह बीस तारिख में अपने घर से निकला था और गोला में जो दो यूवक वहीं के ही हैं अन्शुमान सुकला और सोनू वहां चुराहे पर थे और उनको यह लगा कि यह वेक्ति के पास पैसा होगा और इसे बातचीत की और इसको इनोंने वहीं एक जो विवादित मकान है अन्शुमान जिसमें रहता था उसमें रोक लिया और इकिस में फिर जब इससे पैसे लेने का प्रयास किया इनके पूशताच में इनोंने बताय कि इसको यहीं पर छिपा देंगे लेकिन बाद में इसको जलाने की योजना बनाई और पैट्रोल से वहीं पर एक जो प्लाट है 60-70 मीटर की दूरी पर उसमें इस शव को इनोंने जलाया और दोनों फिर पूरा जब केस को वर्काउट किया गया तो इनके पास से दोनों इन अभियुक्तों को गिरफतार किया गया और वहें इट बरामद की गई जिससे इनोंने सिर्पर वार किया था जिस पर रक्त अभी भी लगा हुआ था और जो मृत्तक है इसका मोबाइल बरामद हुआ और उसका बैक बरामद हुआ है इस सूचना के आधार पर दो लोगों को गिरफतार किया उस त्यास में उन्होंने बताया कि हम लोग जयाद अली को अपने घर ले जाकर साथ में नशा करने के उपरांथ हुए विवाद में अभियुक्त गड़ो द्वारा मृतक के हाथ पीछे बांध कर ईट से सर पर वार क हत्या के उपरांथ उसके मूँ में कपला ठूस कर मृतक के शब को अपने प्लाट में रखकर पहचान चिपाने के उद्देश से पेट्रोल डाल कर शब को जला दिया था गिराफतार किये गए अभियुक्तों में अंशुमान शुकला और अंशु पुत्र नरेश देव शुकला निवासी मोहमदी रोटपूर्वी दिखशिताना गोला सोहन और अंविव सोनु पुत्र छोटे लार निवासी हाफिस पूर्थाना गोला इन दो लोगों को पोलिस एक इंच और एक मोबाइल और एक कपड़ों की बैक समित गिरफतार कर जेल भीज दिया है लखीम पुर्खीरी से संबादाता विकास वर्मा की रिपोर्ट एच्विया ग्राम पंचायत गंगहरा में सचिव द्वारा किस्तानों को और हित्गराहियों को ग्राम पंचायत की सबी योजनाओं की जानकारी दी गई सचिव की ये पहल सराहनिये बताई जा रही है आपको बता दी कि जो हमारे संबादाता एच्वियन की चतुरेश दिवेदी ग्राम पंचायत गंगहरा के पहुचे तो सचिव द्वारा किशानों को और हित्गराहियों को ग्राम पंचा और उन्होंने कहा कि शिक्ष्या और स्वास्ते विवस्था में सुधार होगा। तो इसलिए एक स्वस्त रिष्टा आप हमारी बीज बना रहा है इस मक्सद से ही मैंने ये सोचा कि आप सबसे बाचित की रहे हैं राजस्पे के प्रकण डिचे जूप से काफी मात्रा में पेंडिंग है हम उसकी सब्सक्रा करेंगे और मैंने अभी जो देखा भी पहुत समय तो हुआ नहीं जो अधिनस्त नियाले के जो प्रकण है वो समय पर नहीं आ पाते तो सुधार होगा और साथी पेडितों को न्याय दिलाने को अपनी प्राथ मिक्ता बताई मधिबदेश के रीवा संभा के नवा और अब इसी के साथ दीजे मुझे इजाज़त और आप देखते रहे हैं अच्पिया न्यूज आप देख रहे हैं एच्पिया न्यूज जो सच वही खबर